नमस्ते दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करती हूँ बहुत अच्छे होंगे। हम लोग भी बहुत अच्छे हैं। स्वागत करती हूँ अपने सारे दोस्तों का आपके अपने ही चैनल me saheli पर। दोस्तों आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ बहुत ही ज़्यादा यूजफुल वीडियो। आज के वीडियो बहुत ही आसान होने वाले हैं और ये आपको ब-, आपके बालों को इतना ज़्यादा मजबूत कर देंगे, गिरने से बचाएंगे और इसको बनाना एकदम आसान है। तो ये है मेथी दाना। आप एक से दो चम्मच मेथी दाना को चाहें तो पाँच से छः घंटे के लिए भी पानी में डाल के छोड़ सकते हैं, जिससे कि ये थोड़ा फूल जाए। और आप चाहें तो इसे पूरे रात के लिए भी छोड़ सकते हैं, जिससे कि मेथी दाना अच्छे से फूल जाए और इसका आप हेयर रेमेडी जो है आसानी से बना सके। जिनके पास कम समय होता है, बहुत ज़्यादा तामझाम करने का उनके पास टाइम नहीं होता है, तो आज की वीडियो उनके लिए है। आपके बाल यदि बढ़ नहीं रहे हैं, बहुत ज़्यादा गिर रहे हैं, झड़ रहे हैं, एकदम से पतले हो गए हैं, बेजान हो गए हैं, तो आज की रेमेडी है, आप इसको आजमाइएगा, लगाइएगा, कुछ ही दिनों में आपको इसका जो फ़र्क है, इसका जो असर है आपको पता चलने लगेगा और आप इस वाले रेमेडी को बार-बार अपने बालों पर लगाना चाहेंगे। तो चलिए आपको बना के दिखाती हूँ कि आज के रेमेडी को हम लोग किस तरीके से तैयार करेंगे। वीडियो में पूरे बने रहिएगा, कहीं से भी वीडियो स्किप करके मत देखिएगा, नहीं तो आपको समझ में नहीं आएगा। दोस्तों वीडियो अच्छा लगेगा तो वीडियो को लाइक और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करेंगे। चैनल पर पहली बार आए हैं, अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ रिक्वेस्ट करती हूँ चैनल को ज़रूर से ज़रूर सब्सक्राइब करके हमें सपोर्ट कीजिएगा। तो अभी मेथी को डाल देती हूँ फूलने के लिए। अब यहाँ पर लेना है हमें जो कि बालों के लिए बहुत ही ज़्यादा गुणकारी और यूजफुल है। ये बालों को बढ़ने में मदद करता है, बालों के ड्राइनेस को दूर करता है और आपके जो बाल है तेज़ी से बढ़ने लगते हैं। और जो बाल आपके सफ़ेद हो रहे हैं, एक दो सफ़ेद होना शुरू हुए हैं, उसको ये काला बनाएगा। तो ये है करी पत्ता। दोस्तों करी पत्ता आपके यहाँ यदि आसानी से मिल जाता है तो आप इसका इस्तेमाल ज़्यादा से ज़्यादा करें। आप चाहें तो इसको खाली पेट दो चार पत्तियां खा भी सकते हैं और चाहें तो आप इसके पानी से बाल को भी धो सकते हैं, इसमें शैम्पू मिक्स करके। किसी भी तरीके से आप करी पत्ता का इस्तेमाल अपने बालों को मजबूत बनाने में कर सकते हैं। और यदि आपके पास ये नहीं मिल रहा है तो आप इससे ऑनलाइन भी ले सकते हैं, बहुत अच्छे से ड्राई करी पत्ता जो है मिल जाता है।
इसको अच्छे से धो के साफ़ करना बहुत ज़रूरी है क्योंकि इसके ऊपर धूल मिट्टी चिपका हुआ होता है। तो कड़ी पत्ता को वही अच्छे से पानी से धो के पहले निकाल लेना है और इसमें क्या-क्या पड़ेगा, क्या-क्या इसमें डालना है तो आप पूरे ही वीडियो में बने रहें। यदि आप इस तरीके का कोई भी वीडियो देखते हैं जो कि आप हेयर पैक बनाएं या फेस के लिए कोई पैक बना रहे हैं तो आधा अधूरा वीडियो बिल्कुल भी ना देखें। मैं अपने हर वीडियो में आप लोगों से ये रिक्वेस्ट ज़रूर करती हूँ। अब यहाँ पर लेना हमें कुछ पत्तियाँ गुड़हल का, जिसे अड़हुल की पत्ती भी बोला जाता है, हिबिस्कस फ्लावर के ये पत्तियाँ हैं। आपके पास यदि फूल है तो आप फूल भी डाल सकते हैं और फूल नहीं है तो आप इसकी पत्तियाँ भी यूज में ले सकते हैं। और इसके जो पत्ते हैं दोस्तों, इसको आप पानी में डाल के बहुत देर यदि मसलते हैं हाथ से तो आपको लगेगा ना कि ये बिल्कुल शैम्पू जैसा बन जाता है। और बिना शैम्पू आप इस वाले पत्ती के रस से भी अपने बालों को धोएंगे ना, बहुत अच्छा साफ़ सुथरा हो जाता है। तो एक मुट्ठी के करीब ये पत्ती को भी अच्छे से पानी में डाल के धो लेना है। अब इसमें लेंगे मेहंदी का पत्ता। तो ये वाले मेहंदी का पत्ता आप हमारे बहुत सारे वीडियो में देखे होंगे यदि आप हमारे रेगुलर व्यूवर्स हैं तो, और नए हैं तो पहली बार देख रहे होंगे। तो यहाँ पर हमारे पास ताज़ा मेहंदी का पत्ता है। मेहंदी का पत्ता डालने से क्या होगा ना दोस्तों, जो आप के एक दो बाल जो सफ़ेद सफ़ेद से हो रखे हैं या होना शुरू हुए हैं तो ये आपके बालों को कलर देने में मदद करेगा। तो यहाँ पर एक मुट्ठी इसका पत्ता हमें यूज कर लेना है। और यदि आपके पास सूखा सूखा हुआ है मेहंदी का पत्ती, आप सुखा के रखे हुए हैं, उसका भी इस्तेमाल कर सकते हैं। और चाहे तो जो बाज़ार में जो मेहंदी का हीना पाउडर जो मिलता है उसका भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं। यदि आप हीना पाउडर डालना चाहते हैं तो एक से दो चम्मच आप डाल लीजिएगा। और जो ताज़ा वाला मेहंदी है इसका तो बात ही कुछ और ही है, ठंडक भी देता है और बहुत अच्छा इससे कलर भी आता है। तो यहाँ पर एक मुट्ठी के जितना पत्ती मेहंदी का भी ले ली हूँ। आपके बाल लंबे हैं छोटे हैं तो आप अपने अनुसार से सारी चीज़ें इसमें ऐड करेंगे। मेथी दो चम्मच डालिएगा, मेथी बहुत अच्छा फ़ायदा करेगा आपके बालों में। यदि आपके पास मेथी का दाना नहीं है तो आपको आज बता देती हूँ, यदि आपके पास मेथी का दाना नहीं है तो आप दो चम्मच के जितना कसूरी मेथी जो होता है, जो हम लोग सब्जी वगैरह में डालते हैं, उसका भी आप डाल सकते हैं। और यहाँ पर एक एलोवेरा का पत्ता ले ली हूँ, इसका जेल निकाल के दो चम्मच के जितना यूज करूँगी। यदि आपके पास है गमला वाला तो आप यूज कर लेना है, तो आप रेडीमेड जो आता है एलोवेरा जेल उसका भी यूज कर सकते हैं। तो इसके किनारे किनारे से कांटा निकाल लेना है और आराम से इसका जेल निकल जाएगा। तो यहाँ पर देखिए दो चम्मच एलोवेरा का जेल हमें निकाल निकाल के और रख ली हूँ। अब क्या करना है, यहाँ पर लेना है जार और जार में सारे पत्तियों को हमें थोड़ा थोड़ा सा करके डालते जाना है। और जो बड़ा वाला पत्ती है जैसे कि फूल वाला, उसको थोड़ा सा टुकड़े में तोड़ के डालें, नहीं तो वो जार में जाके चिपक जाता है।
आप लोग कहाँ कहाँ से हमारे वीडियो को देख रहे हैं कमेंट बॉक्स में ज़रूर से बताइएगा और वीडियो को अपने दोस्तों में, फैमिली मेम्बर में शेयर भी कीजिएगा। ये जो है ना हंड्रेड परसेंट वर्क करेगा, आपके बालों को गिरना तो एकदम से ये बंद कर देगा ये रेमेडी। और इसको बनाने में बिल्कुल भी मुश्किल नहीं है, बिल्कुल फ्री का जो फूल पत्ती है उसी सब का यूज करके आपको बना के दिखाती हूँ रेमेडी। उम्मीद करती हूँ दोस्तों आप लोगों से कि आप लोगों को ज़रूर हमारा बनाया हुआ जो वीडियो है वो पसंद आता होगा। अभी इसको पीस लेना है और बाद में जो एलोवेरा का जेल रखा गया है उसका यूज करेंगे और मेथी दाना का। तो देखिए दोस्तों थोड़ा सा चलाने से ये कम हो गया है। अब इसमें जेल डालेंगे और इसमें डाल देंगे फूला हुआ मेथी का दाना। तो यहाँ पर दो चम्मच मेथी का दाना को रात भर के लिए फुलाई थी तो वो सारे ही इसमें डाल दी हूँ, जिससे कि अच्छे से ये पिस जाएगा। अब बारीक कर लेना है थोड़ा पानी के साथ, जिससे कि ये गाढ़ा ना हो, पतला ही थोड़ा हम ये बनके तैयार हो। तो मैं आपको बताती हूँ पूरे एकदम से बारीक करके इसको पीसिएगा। तो यहाँ पर देखिए अच्छे से इसको पीस के तैयार कर ली हूँ। अब ये वाले जो पेस्ट है इसको छान के लेंगे, क्योंकि आज जो बालों के लिए बना रही हूँ तो ये पैक नहीं बनेगा, आज पानी बनेगा जो कि आपके बालों में अच्छे से लग भी जाएगा। आपके लंबे बाल हैं या छोटे बाल हैं तो आप आराम से इसको अप्लाई कर सकते हैं और बिल्कुल भी आपके बाल में जो इसका टुकड़ा टुकड़ा सा रहता है वो भी नहीं फंसेगा। तो आप देख पा रहे हैं एकदम से ज़रा सा भी इसमें कुछ नहीं बचा है, सारा चीज़ अच्छे से पीस गया है। अभी इसको छानने के लिए हम लोग कोई भी बारीक वाला पतला कपड़ा सूती वाला यूज करेंगे, छन्नी में इसको नहीं डालेंगे। तो चलिए इसके लिए ले लेती हूँ बारीक कपड़ा। कपड़ा को पहले अच्छे से धो के और भिगा लीजिएगा, उसके बाद इसको छानिएगा तो ये अच्छे से छनता है। अब इसमें ही इसको डालेंगे और साड़ी को अच्छे से निचोड़ निचोड़ के जो इसका रस है वो रस को हम लोग को अलग करना है और जो इसका पेस्ट बच जाता है गाढ़ा वाला उसको हटा दीजिए। और यदि आप पैक लगाना चाहते हैं तो आप ऐसे भी बिना छाने हुए इसको लगा सकते हैं। इसको कितना टाइम लगाना है और इसमें क्या भी मिक्स करना है आगे मैं आपको वीडियो में बताती हूँ। तो देखिए इसी तरीके से अच्छे से दबा दबा के इसका सारा जूस हमें निकाल लेना है। और इसको स्टोर कैसे करेंगे वो भी बताती हूँ। यदि आपको स्टोर करना है ये वाले रस को तो आप ऐसे ही गाढ़ा इसको फ्रिज में स्टोर कर सकते हैं और सप्ताह में तीन बार इसको लगा रहे हैं या दो बार लगा रहे हैं या चार बार लगा रहे हैं तो जो अगली बार लगाएंगे तो ये रस का रस का इस्तेमाल आप कर सकते हैं। और इसको लगाना कैसे है, तो जो अभी आप लगा रहे हैं, लगाना चाह रहे हैं तो इसको थोड़ा सा रस को निकाल लें अलग बर्तन में और इसमें थोड़ा सा पानी ऐड कर दें जिससे कि ये पतला हो जाए। उसके बाद इसमें एक चम्मच नारियल का तेल आपको डाल देना है और नारियल का तेल डालने के बाद इसको स्प्रे बोतल में डाल लीजिए और अपने बालों में पहले कंघा कीजिए, अच्छे से बाल को सुलझा लीजिए। उसके बाद सारे जड़ में स्प्रे कर दीजिए जिससे कि ये बाल के जड़ में और लंबाई में यानी कि पूरे बाल में अच्छे से लग जाए, बाल आपका एकदम भीगा भीगा सा हो जाए इस रस से। उसके बाद इसको तीन से चार घंटा तक लगे हुए रहने दीजिए। जितना ज़्यादा समय रखेंगे उतना ही ज़्यादा ये आपके बालों को चमकदार बनाएगा, स्मूथ बनाएगा और इसका जो रस है बालों के जड़ में अच्छे से जाएगा, सूखेगा तो ही ये फ़ायदा करेगा। तुरंत लगा के तुरंत धो लेंगे तो ये फ़ायदा क्या करेगा, थोड़ा टाइम दीजिएगा तभी तो। तो आपके बालों में जितना लग जाए इसका रस, थोड़ा दो चार चम्मच पानी डाल के पतला कर लीजिएगा। और आपको यदि गाढ़ा ही लगाना है तो आप कॉटन के मदद से अच्छे से लगा सकते हैं। और जिस दिन आप लगा रहे हैं उस दिन सादा पानी से आपको बाल को धोना है, उस दिन आपको शैम्पू साबुन कुछ भी नहीं लगाना है। और अगले रात में अच्छे से तेल लगा लीजिएगा। दिन में जब आप रस को लगा रहे हैं तो उस दिन में इसको लगा के सादा पानी से धोना है और उसी रात में अच्छे से तेल लगाना है। और उसके बाद अगले सुबह आपको शैम्पू करना है। तीन से चार बार सप्ताह में आप इसे ज़रूर से लगाएं, फिर देखें ये पानी का कमाल। जब आप कुछ दिन लगाते हैं कोई चीज़ तभी आपको फ़ायदा मिलेगा। महीना डेढ़ महीना इसको लगाना है दोस्तों। और ये हर उम्र के बच्चे हो या बच्चियां हो, बड़े हो, छोटे हो, सभी कोई लगा सकते हैं। ये किन्हीं को नुकसान नहीं करेगा, जहाँ तक ये बाल को अच्छा ही बनाएगा, मजबूत बनाएगा। और जो जूस बच रहा है उसे आप फ्रिज में रख लें और अगले बार लगाएं। तो एक बार ही आप ढेर सारा पत्तियों को लेके और इसका रस निकाल के रख सकते हैं। उम्मीद करूंगी दोस्तों आज के रेमेडी आप लोगों को बहुत पसंद आया होगा और आप लोग इसको ज़रूर से ट्राई करेंगे। मिलती हूँ अगले वीडियो में फिर से कोई नई टॉपिक के साथ। धन्यवाद।